जय हिंद। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस चैनल के माध्यम से क्लास 11 12 मैथ्स को बुक आर एस अग्रवाल से बताया जा रहा है और अभी तक हम लोग क्लास 11 का मैथ्स बुक आर एस अग्रवाल से शुरू से अंत तक समाप्त कर चुके हैं। आपको विश्वास नहीं होता है तो आप इस चैनल पे प्लेलिस्ट में जाइए और उसमें देख लीजिए, हर एक चैप्टर का नाम के साथ जो है प्लेलिस्ट आपका जुड़ा हुआ है। आप घर बैठे बिना ट्यूशन जाए क्लास 11 का कोर्स, क्लास 12 का कोर्स मैथ जो है आराम से ख़त्म कर सकते हैं। इसके बावजूद क्लास 12 में अभी तक हम लोगों को पढ़ने के लिए सिर्फ दो ही चैप्टर बाकी रह गया है, एक आपका Linear Programming और दूसरा आपका प्रोबेबिलिटी। तो आज हम Linear Programming को शुरू ही कर रहे हैं, उसके बाद कुछ दिनों के बाद जो है प्रोबेबिलिटी भी बता देंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले 20 से 25 दिन में आपका लीनियर प्रोग्राम प्रोबेबिलिटी भी समाप्त हो जाएगा और क्लास 12 का मैथ्स भी पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। अब बात आती है, हम लोग टॉपिक पे चलते हैं भैया, इधर उधर भटकने से अच्छा है कि टॉपिक की बात करें। तो ये आपका Linear Programming, Linear Programming को पहले पढ़ने से पहले आपको एक चीज़ जानना पड़ेगा और वो एक चीज़ है आपका लीनियर इनइक्वेशंस। जैसे मान लीजिए कि आप जो है बगीचे में जा रहे हैं, कहीं घूमने के लिए जा रहे हैं और आपको आम खाने का मन हो गया, तो क्या होगा, या तो आप आम का दुकान ढूंढिए या नहीं तो पेड़ पर चढ़कर आम तोड़िए, अगर आम का सीजन है तो। तो उसी तरह से आम खाने के लिए बीच में एक बाधा है, उसी तरह से लीनियर इक्वेशन प्रोग्रामिंग को पढ़ने के लिए एक बाधा है आपका लीनियर इनइक्वेशंस। अगर क्लास 11 में आप बढ़िया से पढ़ लिए हैं लीनियर इनइक्वेशंस को, तब तो आप डायरेक्ट छलांग मार दीजिए Linear Programming पे, तब आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर लीनियर इनइक्वेशंस को नहीं पढ़े हैं तो आप जो है पहले इसको पढ़ लीजिए, तब Linear Programming पर जाइए, तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। आपने सुना होगा इक्वेशन, इक्वेशन जब भी लिखते हैं तो हम, हमको प्रायः उसमें इक्वल टू का सिंबल मिलता है और हमको सीखना है सर इन इक्वेशंस, इन इक्वेशंस। तो इन इक्वेशंस में क्या होगा कि आपको ग्रेटर देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, ग्रेटर देन और इक्वल टू, ये चार तरह का सिंबल आपको दिखेगा किसी भी इक्वेशन में, तो आप समझ जाइएगा वो इन इक्वेशंस है आपका। अब इसमें से लीनियर इनइक्वेशंस किसको कहते हैं, लीनियर इनइक्वेशंस है ना, इसको हम लोग समझते हैं। भैया अगर आप क्लास 11 में बढ़िया से पढ़े हैं तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हम बोल चुके हैं पहले ही। हालाँकि आपके क्लास 12 में बुक आर एस अग्रवाल जब उल्टाइएगा तो पहला जो एक्सरसाइज है उसमें लीनियर इनइक्वेशन से ही जुड़ा हुआ सारा प्रॉब्लम है। तो चलिए, लीनियर इनइक्वेशंस क्या होता है कि an inequations, inequations Of the form, of the form a x plus b y greater than और इक्वल टू और लेस देन और इक्वल टू और ग्रेटर देन और लेस देन, है ना, डी हो। इस चार में से कोई एक बीच में रह सकता है, है ना। Of, of variables, variables x and y, x and y is called, इसी को हम लोग कहते हैं linear inequations, linear inequations. अब भैया देखिए क्वाड्रेटिक इनइक्वेशंस भी हो सकता है। अब ऐसा हो जाए कि यहाँ पर x पर पावर टू आ जाए, y पर पावर थ्री आ जाए तो क्यूबिक हो जाएगा। हम बात कर रहे हैं लीनियर, लीनियर इनइक्वेशंस की, तो लीनियर इनइक्वेशंस हमको ये समझ में आ गया। अब यहाँ पर हम लोग ये जाने कि यह जो आपका लीनियर इनइक्वेशंस है, a x plus b y greater than और इक्वल टू डी या a x plus b y less than और इक्वल टू डी या a x plus b y greater than d या a x plus b y less than, less than c, इस तरह से डी, इस तरह से आपका हो सकता है। अब इसमें क्या होता है, x का the values of, values of x and y, x और y का वैल्यूज जो होता है which satisfies the, which satisfies the linear inequations, linear inequations, linear inequations को सेटिस्फाई करता है, उसको हम लोग जानते हैं नॉन एज सॉल्यूशन सेट। उसको हम लोग क्या कहते हैं, सॉल्यूशन सेट कहते हैं। अब जैसे देखिए कि एक लीनियर इनइक्वेशंस है x plus y greater than equal to या लेस देन और इक्वल टू एट है, क्लियर है। अब देखिए इसमें x का वैल्यू वन रखते हैं, y का वैल्यू भी वन रखते हैं। X और y का वैल्यू जो है हमने क्या क्या लिया है, वन और वन लिया है। तो वन प्लस वन जो है लेस देन इक्वल टू एट हो जाता है। ये आपका ट्रू है या फॉल्स है, तो ट्रू है। टू जो है निश्चित रूप से लेस देन है एट से, तो ट्रू है। तो ये सॉल्यूशन सेट, ये सॉल्यूशन है इस, अ, लीनियर इनइक्वेशंस का। अगर हम ऐसा कर दें x और y का वैल्यू जो है हम फाइव और फाइव ले लें, तो फाइव प्लस फाइव जो है लेस देन और इक्वल टू एट, तो टेन लेस देन और इक्वल टू एट, ये तो ये क्या ट्रू है या फॉल्स है, तो हम क्या कहेंगे, फॉल्स होगा। आ, क्यों भाई फॉल्स, कहीं बुड़बक ही ना बना रहा है कि टेन जो है कभी छोटा होगा एट से भैया, हमरा क्या कहते हैं, उम्र है टेन बरस और आपका क्या कहते हैं, उम्र है एट बरस, तो हम आपसे छोटा हो गए नहीं ना, तो टेन जो है छोटा नहीं हो सकता है एट से, तो क्या होगा, इसको फॉल्से ना कहेंगे, बत बदक करे ना कहेंगे। तो इसीलिए ये जो फाइव फाइव हमने लिया है, तो यह फाइव फाइव जो है इस लीनियर इनइक्वेशंस का सॉल्यूशन नहीं है। ये जो है सॉल्यूशन सेट में इसको शामिल नहीं करेंगे, इसको कान पकड़ के यहाँ से बाहर कर देंगे, कहें चल निकल यहाँ से, यहाँ से जो है इसको बाहर कर देंगे कान पकड़ के। बात समझ में आ रही है? अब देखिए हम लोग जो है ये समझते हैं कि आखिर लीनियर इनइक्वेशंस का, इन इक्वेशंस का जब हम लोग सर ग्राफ खींचेंगे तो ग्राफ खींचेंगे तो यह क्या चीज डिनोट करेगा। अब ग्राफ पे बात आ गई है, तो ग्राफ पे बात आ गई है तो लीनियर इक्वेशन आप क्लास टेन में पढ़े हैं, बोलिए एकदम ईमानदारी से बोलिएगा, लीनियर इक्वेशन पढ़े हैं आप लोग, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन, और उसका ग्राफ भी खींचे हैं ना। तो ग्राफ जब भी हम लोग खींचते हैं तो एक स्ट्रेट लाइन आता है, क्या आता है, लीनियर इक्वेशन का ग्राफ लाइन एक स्ट्रेट लाइन आता है। लेकिन लीनियर इनइक्वेशंस का जब आप ग्राफ खींचेंगे तो यह जो है आपका जो ग्राफ मिलेगा यह हाफ प्लेन मिलेगा। क्या मिलेगा, हाफ प्लेन मिलेगा भैया, याद रखिएगा। लीनियर इनइक्वेशंस का जब ग्राफ खींचते हैं तो इसमें हमको हाफ हाफ प्लेन मिलता है। और यह जो हाफ प्लेन होता है, एक को हम लोग, यह भी दो तरह का होता है, एक होता है open half plane, opened half plane होता है, और दूसरा आपका होता है closed half plane, closed half plane होता है। अब ओपन और क्लोज्ड कब होगा, तो इसको आपको यह समझ लेना है कि ओपन हाफ प्लेन तभी बनता है जब ग्रेटर देन और लेस देन का सिंबल होता है। क्लोज्ड हाफ प्लेन तब बनता है जब ग्रेटर देन और इक्वल टू भी जुड़ा रहे और लेस देन और इक्वल टू भी जुड़ा रहे। इसको समझने के लिए हम लोग जब एक एग्जाम्पल देखेंगे तो और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो आइए अब हम लोग समझते हैं graph of a linear inequations. इसका ग्राफ हम लोग किस तरह से ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले इनइक्वेशंस जो रहेगा आपका A x plus B y greater than और इक्वल टू लेस देन और इक्वल टू ग्रेटर देन और लेस देन, ये आपका सी है कि नहीं, या नहीं तो चूंकि हम लोग डी मानते हुए आ रहे हैं, सी के जगह पे हम लोग डी ही मान लेते हैं। सी गोल ऐसा समझ में नहीं आ रहा था, डी बढ़िया से समझ में आ रहा है, तो कुछ भी हम लोग कांस्टेंट ले सकते हैं।
तो ये आपका लीनियर इनइक्वेशंस होगा। इसमें क्या होगा कि ये चार गो जो बीच में दिए हैं ना, कोई एक एक गो होगा, है देखिए ई एक एक गो होगा, या तो ये होगा, या तो ये होगा, या तो ये होगा। यहाँ और और बीच में लिखा हुआ है, इससे कंफ्यूज नहीं होइएगा कि बाप रे कितना बड़ा लीनियर इनइक्वेशंस है। ये आपका कैसे रहेगा, जैसे a x plus b y greater than और इक्वल टू डी रहेगा, या नहीं तो a x plus b y less than D रहेगा, इस तरह से रहेगा। तो सबसे पहला स्टेप में आपको क्या करना है, स्टेप में करना है कि कंसीडर, कंसीडर द इक्वेशन, एगो इक्वेशन कंसीडर करना है, और इक्वेशन अपने मन से कंसीडर नहीं करना है, इसी को देखकर कंसीडर करना है। कैसे करना है, a x plus b y equal to d, यानी कि ग्रेटर देन और इक्वल टू रहे या लेस देन रहे या लेस देन इक्वल टू रहे, कुछ भी रहे, उसको इक्वल टू आप क्या कर लीजिए, इक्वल टू बना दीजिए और कंसीडर कर लीजिए आपका एक इक्वेशन। अब देखिए इस इक्वेशन का तो ग्राफ आप लोग ड्रॉ कर ही सकते हैं। तो इसके बाद अगला स्टेप हमको करना है क्या कि find the solution set, find the solution set, solution set and draw the, draw the <coughs> line on the graph paper, on the graph paper. Graph paper पे आपको इसके लिए एक लाइन को ड्रॉ कर लेना है। अब देखिए एक बात याद होगा आपको, इस तरह का कैसे हम लोग सॉल्यूशन सेट निकालते थे, x का मान रख के y का मान निकालते थे, x का मान कुछ रख दिए, y का वैल्यू कुछ ना कुछ निकल गया, फिर x का वैल्यू दूसरा कंसीडर किए तो y का कुछ ना कुछ वैल्यू निकला। तो इससे हमारा क्या मिल गया कि लाइन मिल गया, चूंकि लीनियर इक्वेशन है तो एक लाइन ही मिलेगा, समझ गए। अब इसमें ध्यान क्या रखना है आपको, ध्यान यही रखना है कि अगर आपका ओपन, अगर आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू है, तो इसमें आपको स्मूथ लाइन ड्रॉ करना है, स्मूथ लाइन ड्रॉ करना है। अगर आपका सिर्फ ग्रेटर देन और लेस देन रहे तो इसमें आपको डॉटेड लाइन, डॉटेड लाइन जो है ड्रॉ करना है। ये स्मूथ लाइन जैसे देखिए, ये एक स्मूथ लाइन हो गया आपका, कहीं हमने इसको बिना रोके एक लाइन को ड्रॉ कर दिया है। और डॉटेड लाइन इस तरह से होता है, ये देखिए थोड़ा सा खींचे, छोड़ के आगे बढ़ गए, छोड़ के आगे बढ़ गए, छोड़ के आगे बढ़ गए, इस तरह से हमारा डॉटेड लाइन होता है। तो ये डॉटेड लाइन हम कहाँ खींचते हैं, जबकि ग्रेटर देन रहे या तो लेस देन रहे।
ये बात तो समझ में आ गई। और इसी को, इसी से हमारा बनता है ओपन हाफ प्लेन, इसी से बनता है ओपन हाफ प्लेन बनता है, और इसी से हमारा बनता है closed half plane, closed half plane, है ना। अगर आपका लाइन स्मूथ रहे तो हम क्या कहेंगे, क्लोज्ड हाफ प्लेन बनेगा। अगर लाइन आपका डॉटेड लाइन रहे तो ये आपका ओपन हाफ प्लेन बनेगा। इतना सा समझने में किसी को दिक्कत नहीं है। अब हम देखते हैं स्टेप टू को। तो स्टेप टू में आपको क्या करना है, स्टेप टू में choose a point, a point not lying on the line, on the line. अगर संभव हो, अगर संभव हो तो आप जो है जीरो जीरो को सेलेक्ट कर लीजिए। अगर संभव हो तो जीरो जीरो को सेलेक्ट कर लीजिए। अब ए नंबर आपको याद रखना है, if this point, if this point satisfy, satisfy the inequations, in equations the shaded portion, या शेडेड पोर्शन या रीजन भी बोल सकते हैं, shaded portion contains the, contains the chosen point, chosen point, okay. अब बी नंबर क्या है कि if this point, if this point not satisfy, not satisfy the inequations, अगर इनइक्वेशंस को यह सेटिस्फाई नहीं करता है, the shaded portion, shaded portion does not contain, does not contain the chosen point, chosen point. अब देखिए इसको हम लोग समझते हैं। यहाँ पे आपको अगले स्टेप में यही करना है कि एक पॉइंट को सेलेक्ट करना है ओरिजिन को। अगर ओरिजिन को यह लीनियर इनइक्वेशन सेटिस्फाई करता है तो उसका जो शेडेड पोर्शन होगा उस पॉइंट के तरफ होगा, अदरवाइज जो है पॉइंट से दूर होगा, यानी कि पॉइंट के तरफ नहीं होगा। अगर इसको आप इस इसको समझ रहे हैं तो अच्छी बात है, अब नहीं समझ रहे हैं तो अब देखिए एक एग्जाम्पल से निश्चित रूप से समझ जाइएगा। अब इसमें से हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लिया जाए कि आपका एक इक्वेशन दिया गया है लीनियर इनइक्वेशंस, है ना, ये लीनियर इनइक्वेशंस का एक एग्जांपल हम लेते हैं। जैसे मान लीजिए two x plus three y greater than twelve आपका दिया गया है, लीनियर इनइक्वेशंस दिया गया है। इसको हम लोग को क्या करना है, कंसीडर कर लेना है, कंसीडर कर लेना है two x plus three y equal to twelve. जैसा कि इसने कहा consider the equation less than greater than सबको हटा के आप ट्वेल्व इक्वल टू कर लीजिए। अब इसका जो है सॉल्यूशन सेट निकालना है एक्स वाई का। एक्स का वैल्यू अगर जीरो रखते हैं, क्या रखते हैं, एक्स का वैल्यू जीरो रखते हैं तो क्या होता है, जीरो हो गया ये, और ये वाई का वैल्यू फोर आ जाएगा। अब फिर अगर एक्स वाई का वैल्यू अगर जीरो रख देते हैं यहाँ पर तो एक्स का वैल्यू सिक्स आ जाता है। और भी बहुत सारा वैल्यू आप रख सकते हैं। जैसे मान लिया जाए कि यहाँ पर हम x का वैल्यू रख दिए टू रख दिए, टू रख दिए तो टू टू जब फोर, अब फोर उधर जाके माइनस हुआ एट हुआ, तो ये आपका एट बाई थ्री आ जाएगा। उसके बाद मान लीजिए x का वैल्यू हम लोग थ्री रख देते हैं तो थ्री टू जब सिक्स हुआ, और सिक्स उधर जाके माइनस में हो गया तो twelve minus six equal to six, और थ्री से डिवाइड किए तो आपका टू आ गया। तो सॉल्यूशन सेट तो हमारा निकल ही सकता है, क्लास इलेवन से ही, सॉरी टेन से ही, नाइन से ही निकालते आ रहे हैं आप लोग। यहाँ तक तो हम लोग कर सकते हैं। अब देखिए इसका ग्राफ बनाने के लिए हम लोग लेते हैं कोऑर्डिनेट एक्सिस को, है कि नहीं। इसमें कहता है कि हाँ, एक चीज़ याद रखिएगा, मिनिमम दो पॉइंट तो हमको लेना ही चाहिए, और सूटेबल यही होता है कि एक बार x को जीरो एक बार y को जीरो रख के आप जो वैल्यू निकालेंगे उसी दो पॉइंट से आपका ग्राफ ड्रॉ हो जाएगा। यहाँ पर हमारा पॉइंट जो है जीरो फोर है एक, और यहाँ पर ये पॉइंट जो है आपका सिक्स जीरो है, सिक्स जीरो है। अब देखिए कि जीरो फोर हमारा कहाँ होता है, तो zero one two three four ये पॉइंट है आपका जीरो फोर। और उसके बाद सिक्स जीरो कहाँ होता है, one two three four five six, six zero ये पॉइंट होता है, ये एक्स एक्सिस पर, ये वाई एक्सिस पर। अब इस दोनों को आप मिलाएंगे, जो मिलाएंगे तो मिलाने में ही ध्यान देना है आपको कि अगर आपका ग्रेटर देन और लेस देन रहे, देख रहे हैं ग्रेटर देन और लेस देन रहे तो आपको डॉटेड लाइन ड्रॉ करना है। तो इसको मिलाने के लिए जब स्केल रखिएगा ना आप, तो इस तरह से डॉटेड लाइन का उपयोग कर दीजिएगा भैया, है ना, ये आपका ओपन का सेंस देता है। क्लियर है। अब इसमें हमको क्या करना है, अगला स्टेप कहता है कि आप जो है एक पॉइंट को चूज कीजिए, अगर संभव हो तो जीरो जीरो को ले लीजिए। तो हम लोग ले लेते हैं we take zero zero सच दैट, सच दैट अब जीरो जीरो जो है इसमें रख के देखते हैं, two into zero plus three into zero greater than twelve और यह आपका जीरो ग्रेटर देन ट्वेल्व। अब देखिए ये कह रहा है कि जीरो जो है ट्वेल्व से बड़ा है, ये कभी हो सकता है? नहीं ना हो सकता है भैया, ये तो गलत ना है, यानी कि नॉट सेटिस्फाइड, यह जो है सेटिस्फाइड नहीं है, यानी कि यह फॉल्स है। अब देखिए कि अगर does not satis-, not satisfy का कंडीशन हो, है ना, एक पॉइंट लिए और सेटिस्फाई का कंडीशन नहीं हुआ, not satisfied, the inequations, the inequations the shaded portion does not contain the chosen point. ये जो पॉइंट हम चूज किए हैं जीरो जीरो नहीं हुआ सेटिस्फाई, तो इसका जो हाफ प्लेन होगा वह इस, अ, जीरो जीरो को कंटेन नहीं करेगा। और हाफ प्लेन कहने का मतलब कि यह जो इधर वाला पोर्शन है इस पूरे पोर्शन को ही हम लोग हाफ प्लेन कहते हैं। इस तरफ के पोर्शन को यह रिप्रेजेंट करेगा, इस तरफ के पोर्शन को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर है। इसके बाद देखिए, अब देखिए इससे मीनिंग क्या निकलता है। आप इधर कोई भी पॉइंट ले लीजिए, कोई भी पॉइंट इधर लीजिएगा इसको सेटिस्फाई करेगा, लेकिन अगर इस लाइन से इधर का कोई पॉइंट ले लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए आपका फोर जीरो है ना, इधर का पॉइंट ले लेते हैं तो नहीं सेटिस्फाई करेगा, इधर का पॉइंट ले लेते हैं तो नहीं सेटिस्फाई करेगा। ये देखिए वन वन जो पॉइंट है आपका इधर ही है तो इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा। आप देख सकते हैं, रख के देख लीजिए, वन वन रख के देखें हम तो नहीं सेटिस्फाई करेगा। वन वन से फाइव आएगा तो फाइव ग्रेटर देन ट्वेल्व नहीं हो सकता है। इसके बाद अगर इधर का पॉइंट हम फोर जीरो भी लेते हैं, अब फोर इंटू टू एट होता है, तो इस इनइक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा। लेकिन यह जो हाफ प्लेन आपका इधर लिए हुए हैं, यह डॉटेड लाइन से बना हुआ, इधर कोई भी पॉइंट कंसीडर कीजिए, कम से कम छः और चार तो इधर एग्जिस्ट कर ही रहा है, कम से कम चार और पाँच तो इधर एग्जिस्ट कर ही रहा है। आप फोर फाइव रख के इसमें देखिए सेटिस्फाई करेगा, सिक्स फोर रख के देखिए सेटिस्फाई करेगा, सेवन जीरो रख के देखिए इधर आ गया, हाफ प्लेन में आ गया, इसको सेटिस्फाई करेगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस हाफ प्लेन के कॉन्सेप्ट को आप लोग समझ गए होंगे। और वहीं अगर ऐसा रहता कि ये आपका इक्वल टू भी जोड़ देता तो हम यहाँ पर कैसा लाइन ड्रॉ करते हैं, स्मूथ लाइन को ड्रॉ करते हैं। तो इसी से रिलेटेड आपका जो है एक्सरसाइज, अ, आपके बुक आर एस अग्रवाल में अगर आप पहला एक्सरसाइज देखते हैं तो एक्सरसाइज वन ए जो है इसी सब तरह का प्रॉब्लम दिया गया है। इसमें से कुछ प्रॉब्लम को हम बनाएंगे और कुछ प्रॉब्लम आपके भरोसे छोड़ देंगे और आप जो है राम के भरोसे या रहमान के भरोसे नहीं छोड़ दीजिएगा, है। और अंत में हम लोग एक बात और जान लेते हैं कि अगर कहा जाए साइमल्टेनियस इनइक्वेशंस, तो साइमल्टेनियस इनइक्वेशंस से हम लोग क्या समझेंगे? जैसा कि आपके बुक में भी दिया गया है, सोचें एक शब्द इसकी चर्चा मैं कर लूं तो आपको मान लीजिए कि दो या तीन चार आपका इनइक्वेशंस दिया गया है, तो सारे इनइक्वेशंस का सॉल्यूशन सेट अलग-अलग होगा। तो सारे इनइक्वेशंस के सॉल्यूशन सेट का जो कॉमन है सॉल्यूशन सेट, यानी एक ऐसा सेट आता है सॉल्यूशन सेट जो सारे इनइक्वेशंस को सेटिस्फाई करे, चाहे दो इनइक्वेशंस रहे, तीन इनइक्वेशंस रहे, तो वैसे इनइक्वेशंस को हम लोग साइमल्टेनियस इनइक्वेशंस कहते हैं। इसके बावजूद कभी-कभी ऐसा होता है कि चार पांच इनइक्वेशंस दिए गए हैं, सबका सॉल्यूशन सेट हमने निकाला, सभी का सॉल्यूशन सेट निकाल के देखा कि सब में कुछ कॉमन नहीं है, यानी कि उस सभी इनइक्वेशंस के लिए एक कोई कॉमन सेट जो सभी के लिए ट्रू हो, एक कोई कॉमन सॉल्यूशन जो सभी इनइक्वेशंस के लिए ट्रू हो, ऐसा अगर नहीं मिले तो हम वहाँ पर इम्प्टी सॉल्यूशन उसको कहते हैं, इम्प्टी सॉल्यूशन। तो उम्मीद करते हैं कि आप इसे समझ रहे होंगे। इसके बाद जो है आपका एक्सरसाइज वन ए है आर एस अग्रवाल बुक में, इसके कुछ प्रॉब्लम को हम लोग ग्राफ पेपर पर ही सॉल्व करेंगे। मैं ये कोशिश करूंगा कि ग्राफ पेपर की व्यवस्था करूं और आप लोगों को सॉल्व करके दिखाऊं ताकि आपको समझने में बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं हो। हालांकि बोर्ड पर बताना, ग्राफ वाली बात को बोर्ड पर बताना, बोर्ड पर डिस्कस करना अच्छी बात नहीं है और हो सकता है आपका कन्फ्यूजन बरकरार रह जाए। तो हम लोग इसी के साथ इस वीडियो को विराम में लाते हैं और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और एक्सरसाइज के प्रॉब्लम के साथ। जय हिंद, जय भारत।